नमस्कार दोस्तों, अगर आपका फैमिली मेंबर में कोई e labharthi है जो pension का लाभ ले रहा है, चाहे वो कोई भी pension हो, और उनका pension जो है हमेशा के लिए बंद हो चुका है, अगर उसका स्टेटस आप चेक करते हैं तो इस तरह का not traceable दिखा रहा है। तो आगे हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि इस तरह का जो पेंशनधारी है उसका pension फिर से कैसे चालू करना है। हम आपको Step-by-step जानकारी देने वाले हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आपको इस साइट पे चले आना है। इसका Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आपको इस साइट पे आ जाना है। इस साइट पे आने के बाद आपको सबसे पहले अपना स्टेटर को चेक कर लेना है। स्टेटर चेक करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं 1 नंबर जो Link है इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का जो है इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे जो है पेमेंट रिपोर्ट इस पे आ जाना है। उसके बाद ऊपर में जो 1 नंबर Link है check the beneficiary payment status, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है इस वाले बॉक्स में आपका जो ईयर है वो सेलेक्ट कर लेना है। आप जिस भी ईयर का देखना चाहते हैं, तो यहाँ पे हम 2023-24 सेलेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पे बेनिफिशरी आईडी में आपके पास बेनिफिशरी आईडी है तो इसको रहने देना, नहीं तो अकाउंट नंबर या फिर आधार नंबर किसी से भी आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे हम आधार सेलेक्ट करने वाले हैं और इस वाले बॉक्स में आपको आधार नंबर जो है वो डाल देना है। उसके बाद सर्च वाला जो बटन है ये वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इस तरह का जो स्टेटर कुछ देखने को मिलेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी पेमेंट इनको नहीं मिला है और इनका pension लगभग 2 साल से बंद हो चुका है और पहले जो है इनको मिल रहा था। तो चलिए हम पहले का इसका जो है स्टेटर दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं 2021-22 का हम दिखा रहे हैं आपको। 2021-22 सेलेक्ट किया और सर्च वाला बटन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो पेमेंट लिस्ट है वो पूरा खुलकर आ चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप ये सारा सक्सेसफुल हुआ पड़ा है। यहाँ पे जो इसका डेट है वो डाला हुआ है और इसका जो लास्ट पेमेंट कब मिला है यहाँ पे देख सकते हैं 4/2/2022 को लास्ट पेमेंट मिलने के बाद इसका पेमेंट हमेशा के लिए बंद हो चुका है। पेमेंट रोका है, इसका जो रीज़न है यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं लाभार्थी को not traceable किया गया है और इनका pension हमेशा के लिए बंद हो चुका है। ये बंद क्यों हुआ है दोस्तों? इसका आधार कार्ड में उम्र कम होने के कारण इसका pension हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है। लगभग ये 2 साल होने वाला है, इनको एक भी रुपया अभी तक नहीं मिला है। अगर इस तरह का रीज़न लिखा आ रहा है आपका स्टेटर में तो सेम यही प्रॉब्लम होगा, इसी वजह से आपका जो पेमेंट है वो आना बंद हो चुका है।
तो दोस्तों इसको चालू कैसे करना है आगे हम वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर दें, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। को अपना आधार कार्ड को चेक कर लेना है। अगर आपका आधार कार्ड में 60 साल उम्र हो चुका है, एज आपका जो है 60 साल पूरा हो चुका है, तो आपका जो आधार कार्ड है उसका फ़ोटोकॉपी करवा लेना है और बैंक पासबुक का जो फ़ोटोकॉपी है वो करवा लेना है। उसके साथ में वोटर आईडी कार्ड जो है वो लगा लेना है और साथ में एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगा लेना है। और आपको ब्लॉक विजिट करना होगा। आपका जो भी ब्लॉक पड़ता है उस ब्लॉक में जाएंगे और वहाँ पे काउंटर पे आपको RTPS counter पे आपको पेपर सबमिट करना होगा, जमा करना होगा और आपका जो पेपर है वहाँ पे वेरीफाई होगा, चेक किया जाएगा। अगर रियली में आपका उम्र 60 साल हो चुका है तो यहाँ पे आपका जो pension है वो फिर से चालू कर दिया जाएगा। दोस्तों आशा करते हैं कि मेरे दिए गए जानकारी से आप संतुष्ट हो गए होंगे। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।